हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं HP TGT का detailed syllabus for the subject biology 2023। हम सबको पता है कि टीजीटी का जो एज पर जो प्रॉपर एक सिलेबस है वो नहीं है, कहीं पर भी मेंशन्ड नहीं है। इसका मतलब ये है कि हमें क्या है कि बायोलॉजी के अंदर हमारे लिए कोई भी बाउंड्रीज सेट नहीं की गई है कि आपको बस इतना ही पढ़ना है। देखो, सिलेबस का मतलब होता है एक डिफाइंड स्ट्रक्चर जो आपको करना है, वो तो बहुत ज़रूरी है, बट एग्जामिनर आपको ये भी बताना चाहता है कि उसने कोई ऐसी बाउंड्रीज सेट नहीं की है कि इतना ही आएगा, इतना ही आएगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, क्योंकि हमें किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए सबसे पहला जो बेसिक पॉइंट है या बेसिक स्टेप है वो सबसे पहला सिलेबस ही है। हम पहले सिलेबस को देखते हैं, उसके बाद हम अपनी स्ट्रैटेजी बनाते हैं और उसके बाद हम अपनी किसी भी एग्जाम की तैयारी शुरू करते हैं। तो अब, अब क्या करें, अगर HP TGT 2023 में HP TGT ने कोई सिलेबस मेंशन नहीं किया है तो फिर अब क्या करें? तो अब हम करेंगे कि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करके, एक पैटर्न को एनालाइज करके, ठीक है, हम इस कंक्लूजन पर आएंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं, जहां से बार-बार आपके क्वेश्चंस आते हैं। अब अगर आप टीजीटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ऑब्वियसली यहाँ पर आपका ग्रेजुएट लेवल तक का बायोलॉजी का सिलेबस आता है जिसके अंदर बॉटनी, ज़ूलॉजी आती है। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और हमें वैसे भी पता है कि बायोलॉजी की जो दो ब्रांचेज हैं वो एक है बॉटनी और एक है ज़ूलॉजी, यानी दोनों इंपॉर्टेंट है। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, ये भी देखते हैं कि जो एनसीईआरटी है वो रेलेवेंट है, that is true. आपकी एनसीईआरटी जो है that is most important जो आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं। अब एनसीईआरटी को भी कैसे करना है या उसके अंदर कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमें करने हैं, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो HP TGT के लिए बायोलॉजी का जो सिलेबस है वो ये है। सबसे पहले आता है आपका सेल बायोलॉजी, यानी इसके अंदर देखो सेल बायोलॉजी का मतलब होता है सेल बायोलॉजी। बायोलॉजी क्या है? Study of living organisms. अब सेल बायोलॉजी का मतलब है कि हम सेल के अंदर की इसकी पूरी स्ट्रक्चरल चीजें देखेंगे, एक्टिविटीज देखेंगे, प्लस इसकी मेटाबॉलिज्म देखेंगे, वो सारी चीजें हम इसमें देखेंगे। तो हमने यहाँ मेंशन किया है कि सेल बायोलॉजी में कौन-कौन से ऐसे एरिया है जहां आपको फोकस करना है। जैसे सेल बायोलॉजी के अंदर ऑब्वियसली स्टडी ऑफ सेल कहाँ से आई है, इसकी पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, इसकी डिस्कवरी, जिसमें आपके साइंटिस्ट बहुत रेलेवेंट हो जाते हैं। इस टॉपिक में आपके साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट है, वहां से आपको क्वेश्चंस आ सकते हैं। उसके बाद है आपकी सेल थियोरी।
सेल थ्योरी किसने दी थी, इसके अंदर क्या मॉडिफिकेशंस आई थी, ये सब आपकी इसके अंदर आएंगे। इसके अंदर भी आपके साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भी साइंटिस्ट का बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद आपके आते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स, जिसके अंदर आप करते हैं यूनिसेलुलर, मल्टी सेलुलर और दो तरह के और सेल्स होते हैं आपके, जैसे कि prokaryotic and eukaryotic. In detail देखिए टीजीटी का जो एग्जाम है वो बहुत डिटेल में आता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एनसीईआरटी करेंगे तो आपका पूरा का पूरा पेपर हो जाएगा। देखो हर एक चीज को पढ़ने का एक तरीका होता है। अब बेशक आएगा एनसीईआरटी से ही, आपने टॉपिक भी किया होगा, लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिसको आपको इलेबोरेटेड फॉर्म में करना होता है, वो आप किसी भी सिलेबस में कभी मेंशन नहीं होता है। तो अगर आप एनसीईआरटी फॉलो करते हैं तो आपका जो एग्जाम है उसके अंदर 50 टू 60% ऐसे होंगे क्वेश्चंस जो आपको लगेगा कि हाँ जी ठीक है एनसीईआरटी से है, और आप you will be able to attempt them all. ऐसा नहीं है कि आप क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आपको अच्छे मार्क्स, मार्क्स के साथ या किसी रैंक के साथ आपको कोई एग्जाम क्वालिफाई करना है कि आपको लगे कि हाँ जी बिल्कुल 101% आप एग्जाम हॉल से बाहर निकले, आपको पता हो कि इट इज ऑलरेडी क्वालिफाइड, वो आपको पहले ही पता चल जाता है। जब आप एग्जाम देते हैं आपको उसी वक्त पता चल जाता है। तो उस, अ, सिचुएशन पर जाने के लिए आपको हर एक चीज को थोड़ा एडवांस लेवल पर करना पड़ता है, ठीक है जी। तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को आपको डिटेल में करना है, इसका स्ट्रक्चर आ जाता है कई बार। उसके बाद cell organelles and their functions बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी, यहां से क्वेश्चन आ जाता है आपको। उसके बाद डिफरेंट सेलुलर प्रोसेसेस के अंदर जैसे हम सेल साइकिल करते हैं और सेल डिवीजन, मियोसिस, माइटोसिस, और सेल साइकिल के अंदर आप करते हैं जैसे क्रेब साइकिल, टीसीए साइकिल, इसी को कहते हैं, ग्लाइकोलिसिस, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, इनसे भी आपको क्वेश्चंस आ जाते हैं। लास्ट वन इज बायोमोलिक्यूल्स। पांच बायोमोलिक्यूल्स पढ़ते हैं आप, carbohydrate, fat, proteins, vitamins and minerals. ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। सॉइल के अंदर देखो मिनरल का क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, कि कौन सा मिनरल जो है वो सॉइल में है, ये कौन सा ऐसा मिनरल है, ये कौन सा ऐसा विटामिन है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प कर सकता है। तो ये बायोमोलिक्यूल्स आपको इंपॉर्टेंट है और उसको पढ़ना है आपको। उसके बाद है आपकी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, जिसके अंदर वैसे तो क्लासिफिकेशन जब आप देखते हो तो आपको दिखेगा टू किंगडम क्लासिफिकेशन से लेकर सिक्स किंगडम तक है। अभी जो हम पढ़ते हैं उसमें five kingdom classification is the most relevant. Two kingdom start हो जाती है आपकी कार्ल लीनस ने, ठीक है, जो कि बेसिक स्ट्रक्चर देता है आपका। उस पर five kingdom classification was given by R H Whittaker. वो आपको डिटेल में जो है पांच किंगडम्स बताते हैं और वो आज तक चलती आ रही है। इस क्लासिफिकेशन को हम आज तक इसी हिसाब से पढ़ते हैं और इन डिटेल पढ़ना है। इसके अंदर आपको एल्गी, फंगस, ये सारी चीजें आएंगी, तो आपको ये जो है इंपॉर्टेंट, द मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Again it is very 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 important कि आप क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स को बहुत अच्छे से और डेप्थ में करो। पांच किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर आते हैं आपके दो किंगडम मेन है जो वो है आपके प्लांट और एनिमल किंगडम। यहाँ से आपको प्लांट की डाइवर्सिटी पूछी जाती है, ठीक है, यहाँ भी आपको डाइवर्सिटी पूछेंगे और इधर भी आपको डाइवर्सिटी पूछेंगे। तो दोनों जगह आपको डाइवर्सिटी पे ध्यान देना है कि कौन सा प्लांट कहाँ पर होता है, कौन सी सॉइल है जहां पर वो प्लांट जो है वो रेलेवेंट होता है। Now moving to the next, as we all know that biology has been divided into two parts, botany as well as zoology. ठीक है, बायोलॉजी के अंदर तो क्या है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को स्टडी करते हैं, बट बॉटनी स्पेसिफिक हो जाती है जहां पे आप इन डिटेल पढ़ते हो प्लांट्स के बारे में, और यहाँ हम जोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं एनिमल्स के लिए। तो हमने क्या किया है, थोड़ा सा इसको बाइफर्केट करने की कोशिश की है कि अगर आप प्लांट बॉटनी करने जा रहे हैं, प्रिपेयर करने जा रहे हैं, तो आपको बॉटनी में कौन कौन से ऐसे एरिया है जहां पे आपको फोकस करना है। जैसे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन प्लांट्स है, प्लांट का स्ट्रक्चर, उसकी मॉर्फोलॉजी, वो दिखने में कैसा है, and as well as its anatomy. ठीक है, अगर आप उसका क्रॉस सेक्शनल, ट्रांस सेक्शनल ऐसी कोई चीजें करते हो तो वहां पर उसका स्ट्रक्चर कैसा दिखता है, that is also very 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 important. उसके बाद प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर भी आप टॉपिक पढ़ते हो, जैसे प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर आता है आपका मिनरल न्यूट्रिशन, ठीक है, ट्रांसपोर्ट, ठीक है, ट्रांसपोर्ट ऑफ एक्टिव पैसिव, जिसके अंदर आप ये आते हैं एक्टिव एंड पैसिव। उसके बाद आता है आपका respiration, it is also very important. ठीक है, ये ट्रांसपोर्टेशन आपका सर्कुलेशन में इसी में आ जाता है, सर्कुलेशन ट्रांसपोर्ट में ही आ जाता है। ठीक है, ये कुछ आपकी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर करनी पड़ती है। ठीक है, उसके बाद प्लांट पैथोलॉजी का मतलब है कि आपको यहाँ पर diseases that are related to the plants ये आपको पढ़नी होती है। यहाँ पर आ जाता है ब्लैक रस्ट ऑफ वीट, ऐसा कुछ आपको आएगा तो आपको पता होना चाहिए उसका कॉजल एजेंट क्या है। ठीक है जी, और आपको ये पता होना चाहिए कि वो एक्सट्रीम कंडीशंस क्या है। बेसिकली आपको हमेशा कॉजल एजेंट पे ज्यादा क्वेश्चंस के चांसेस होते हैं। उसके बाद reproduction in plants, the ability to produce young ones. उसके बाद ecology, again a very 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 important topic. Ecology के अंदर एनवायरनमेंट है, क्योंकि एनवायरमेंटल आपकी क्या है, थोड़े बहुत इश्यूज भी बहुत ज्यादा आ रहे हैं, और प्लांट कैसे अफेक्ट हो रहे हैं उस चीज से, वो भी आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो रेलेवेंट हो जाता है इकोलॉजी। ठीक है, आपको कई बार यहाँ पर ड्रग्स पे भी क्वेश्चन आते हैं, प्लांट्स के अंदर जो ड्रग्स होते हैं, और somehow they are also related to the biotechnology की ड्रग को भी, drugs not in a negative sense, drugs means medicine, आप वो भी कैसे जो है डेवलप करते हैं, वो भी आपका प्लांट्स में से आ सकता है। Plant geography and plant resource and development, इसके अंदर आपको वो आ जाता है कि कौन सी सॉइल जो है वो असेंशियल है, तो कौन सा प्लांट जो है किस तरह की सॉइल पे ग्रो करता है, कुछ आप इसमें वो चीजें कर सकते हैं। ठीक है, एडवांसमेंट अगर कोई इसके अंदर आई है तो you can also check that, but ज्यादातर जो क्वेश्चन होता है वो स्टैटिक आता है, पर आप ये श्योर नहीं हो सकते कि स्टैटिक ही आएगा, कई बार क्वेश्चन डायनामिक भी आ जाता है। देखिए, जब आप किसी एग्जाम को कर रहे हैं तो एग्जामिनर ये सोच के चला है और ये मान के चला है कि अगर आप किसी एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं या आप किसी एग्जाम को क्रैक कर रहे हैं तो you have knowledge of all the aspects जो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं। तो करंट अफेयर्स में भी अगर कोई ऐसा इशू आता है तो just give have a look कि थोड़ा आपको पता चल जाए कि उसके अंदर क्या चल रहा है। उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी एंड बायोस्टैटिस्टिक्स। बायोस्टैटिस्टिक्स के अंदर तो आप मीन मोड मीडियन से जो है वेरिएबल्स को स्टडी करते हैं, ठीक है, वो आता है इसके अंदर, वो पढ़ते हैं आप, काई स्क्वायर, ये टेस्ट होते हैं आपके जो बायोस्टैट्स आप यूज करते हैं, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए। उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी वेरी वास्ट टॉपिक है। बायोटेक्नोलॉजी का मतलब है कि, कि आप लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ कैसे टेक्नोलॉजी करते हैं। इसका एक एग्जाम्पल वैसे तो आप इस पढ़ते हो, बट आप इसके अंदर एक बीटी कॉटन के नाम से चीजें पढ़ते हो। अब तो बहुत सारी जो है क्रॉप्स आ चुकी हैं जो बीटी हैं, यानी कि बेसिलस थुरिंजिएंसिस है, तो ये बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट है, यहाँ भी आपको ये चीजें करनी पड़ती है। उसके बाद आता है आपका structural organisation animals, and we are talking about now zoology. Zoology के अंदर आप पढ़ते हैं स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन एनिमल्स, कैसे बॉडी है, कैसा स्ट्रक्चर है, और साथ में सबसे पहले आपने कर चुके हैं कि आप इसकी क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन भी करेंगे, तो आपको क्लासिफिकेशन का भी पता होना चाहिए। उसके बाद एनिमल्स की reproduction very important. Human physiology, the very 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 important again, it contains the digestive system, circulatory system, excretory system, nervous system, ठीक है जी, एंड सो ऑन। इसमें सारे आपकी चीजें आएंगी। डाइजेस्टिव से भी आपको बहुत क्वेश्चन आता है, और ये सी एस यानी कि आपका जो ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, ये सॉरी सर्कुलेटरी सिस्टम है, ब्लड से आता है, और नर्वस सिस्टम से आपसे ब्रेन से क्वेश्चन पूछा जाता है। आप अपना पीवाईक्यूज चेक कर सकते हैं, उसके अंदर आपको दिख भी जाएंगे ये क्वेश्चंस कि कहाँ पर मैं किसकी बात कर रही हूँ। देन दी एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी कि किडनीज के बारे में अगर आपको कुछ आता है या टेस्ट आ जाता है, कुछ भी आ सकता है आपको। अब आगे चलते हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। इसके अंदर आप पढ़ते हो recombinant DNA technology, most important, जिसके अंदर आप देखते हो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस और टेक्निक्स यूज करते हैं आप इसके अंदर। इसके अंदर ज्यादातर यूज किसका जी किया जाता है, देखो जी वेक्टर्स का, vector, plasmid is a vector, और प्लाज्मिड क्या है आपका प्रोकैरियोट का एक बहुत functional extra chromosomal nuclear DNA है। तो ये भी कहाँ इसका यूज हो रहा है, मतलब कि आप कैसे उसको एक यूजफुल स्ट्रक्चर की तरह देख रहे हैं, वो भी आपको बहुत ज्यादा रेलेवेंट है। अगेन इट इज इंपॉर्टेंट. उसके बाद एवोल्यूशन, देखो बायोलॉजी एवोल्यूशन पे ही है, आप कोई भी चीज देखोगे आपको सबसे पहली चीज जो दिखेगी वो दिखेगी एवोल्यूशन। कैसे, जैसे इंसान पहले चार पैरों पे चलता था, अभी दो पे चलता है, इवॉल्व हुआ है, उसके अंदर चीजें क्या हुई, इंप्रूव हुई है, मॉडिफाई हुई है और अच्छी चीजें हुई है। मतलब कि एवोल्यूशन जो है it is not always deconstructive, it is constructive और वाइस वर्सा, ठीक है। हमेशा एवोल्यूशन से जो है चीजें क्या होंगी, कंस्ट्रक्टिव हो रही हैं, हर चीज क्या हो रही है, यूजफुल हो रही है। तो वो एवोल्यूशन का भी आपको देखना। इसके अंदर आप जो आपकी एनसीईआरटी की बायोलॉजी की एनसीईआरटी, उसके अंदर भी आपको एवोल्यूशन चैप्टर दिया गया है, पर आपको उसमें कुछ एरियाज है जहाँ पे फोकस करना है।
जेनेटिक्स, इनहेरिटेंस एंड वेरिएशंस के अंदर आप इन डिटेल डीएनए आरएनए के स्ट्रक्चर्स को पढ़ते हैं, बट स्पेशली आप डीएनए पढ़ते हैं, इसके टेस्ट पढ़ते हैं कि कैसे ये डीएनए जो है वो as a genetic material was introduced. आप पहले सबसे पहले आपका जैसे ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल आता है, उसके अंदर क्या हुआ, फिर कैसे कैसे आपको पता चला कि डीएनए ही जो है वो जेनेटिक मटेरियल है। डीएनए से पहले एक क्वेश्चन आपके पीवाईक्यू में आ भी चुका है कि सबसे पहला किसको माना जाता है कि it was a genetic material, तो उसके ऑप्शंस दिए गए हैं। यानी कि आपको हर चीज क्या है, हर चीज का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए, आपको उसका सिचुएशन भी पता होनी चाहिए कि वो क्या क्या उसका स्ट्रक्चर है, प्लस उसकी करंट सिचुएशन क्या है वो भी करके जाइए। तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको नहीं आता होगा। उसके बाद last but not the least is biochemistry, जिसके अंदर आप टेस्ट वगैरह करते हैं, ठीक है, डिजीज के लिए कौन कौन से टेस्ट्स होते हैं, ये सारे आप चीजें जो है उसके अंदर करते हैं। टेस्ट टेक्निक्स जितनी भी बायोकेमिस्ट्री के अंदर आती है वो सारी यहाँ पर आती है। अब कुछ ऐसी चीजें होती है देखो जिसपे आपको आपको लगता है कि ये भी आ रहा है, that is called as terminology, पूछ लेते हैं, study of cell, study of ये वो सारी चीजें पूछ लेते हैं आपसे, ठीक है जी। तो वो बन जाता है आपका टर्मिनोलॉजी। तो ये तो जब आप कंसेप्ट करते हो उसके साथ साथ ही चीजें कर लेते हो, तो फिर ये अदर्स में नहीं आता है, ठीक है। ये आप बिल्कुल साथ करते हो, साइंटिस्ट आप साथ करेंगे। अगर आप किसी भी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें या किसी भी टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, हम उसको उसी वक्त क्लियर करेंगे कि ये कौन से साइंटिस्ट ने दिया था और इसकी टर्मिनोलॉजी कौन कौन सी है जो यहाँ पर फिट बैठती है। तो ये है आपके जो सिलेबस फॉर द बायोलॉजी, ठीक है। अगर आपको किसी भी तरह की कोई क्वेरी हो तो यू कैन आस्क, पर आपको इन डिटेल ये सारी चीजें करनी है, ठीक है। एनसीईआरटी तो करनी ही करनी है, प्लस इसके साथ थोड़ा सा एडवांस लेवल पर जाकर जब आप चीजें करोगे तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा। So all the best, thank you and have a nice day.